किसी नगर में एक बुढिया रहती थी वे प्रतेक रविवार को सुभा उटकर स्नान आदी से निव्रत होकर घर के आंगन को गाय के गोबर से लीपकर सुच्छ करती थी उसके बाद सूर्य भगवान की पूजा करती फिर भोजन तयार कर सूर्य देव को भोग लगा कर स्वयम भोजन करती थी भगवान भासकर की क्रपा से उसे किसी प्रकार की चिंता और कश्ट नहीं था दीरे दीरे उसका घर धन धाने से भड़ा गया उस बुढिया को सुखी देख कर उसकी परोसन उससे जल्ले लगी बुढिया के पास कोई गाय नहीं थी अतह रविवार को घर ल अशा में आकर अपने गाय को घर के भीतर बांध लिया जिस कारण बुढिया को रविवार को गूबर नहीं मिला बुढिया अपना आंगन नहीं लीप सकी आंगन ना लीपने के कारण उसने ना तो भोजन बनाया ना ही सूरीदेव को भोड लगाया और स्वयं भी भोजन न रात्री में सूर्य भगवान ने उसे स्वपन में दर्शन दिये और उन्होंने बोगना लगाने का कारण पूछा तो बुढिया में बहुत ही करुण स्वर में परोसन द्वारा घर में गाय बानने और गोबर ना मिल पाने की बात कही सूर्य देव ने अपने भक्त की में दूर करते हुए कहा माता मैं आपकी भक्ति से प्रसंद हूं मेरा व्रत करने और कथा सुनने से निर्धन को धन और बांच स्त्रियों को पुत्र की प्राप्ति होती है इसलिए मैं आपको एक ऐसी गाय देता हूं जो सभी इच्छन पून करती है स्वपन में बुढिया क ऐसा वर्दान देकर भगवान सूर्य अंतर ध्यान हो गए प्रातहकार सूर्योदी से पूव उस बुढिया की आप खुली तो अपने घर के आंगन में एक सुन्दर गाय को देखकर वह हैरान हो गई परोसन ने उस बुढिया के आंगन में सुन्दर गाय को देखा तो वह उससे और अधिक जलने लगी जैसे ही गाय में सोने का गोबर किया परोसन की आखे फट गई परोसन ने उस बुढिया को आसपास ना पाकर तुरंत उस गोबर को उठाया और अपने घर ले गई तथा अपनी गाय का गोबर वहां रख आई बुढिया को सोने के गोबर के बारे में पता ही नहीं चला और बुढिया पहले की तरह भगवान सूर्य देव का व्यत करती रही और कथा सुनती रही परोसन की चाला की देख कर एक दिन सूर्य भगवान में तेज आंधी चलाई जिसक कारण बुढिया ने गाय को घर के भीतर बांध लिया सुबह उठकर बुढिया ने गाय का गोबर देखा तो उसे बहुत आश्यर्य हुआ उस दिन के बाद बुढिया गाय को घर के भीतर बांधने लगी सोने के गोबर से बुढिया कुछ ही दिनों में धन्वान हो गई तो वह राजा के गर्बार में पहुची और राजा को सारे बात बताई राजा ने अपने सैनिक भेज कर बुढिया की गाय लाने का आदेश दिया सैनिक बुढिया के घर पहुचे उस समय बुढिया सूर्य भगवान को भोग लगा कर स्वयम भूजन ग्रहिंग करने वाली थी राजा के सैनिकों ने गाय को खोला और अपने साथ महल की ओर ले चले बुढिया ने सैनिकों से गाय ना ले जाने की प्रात्ना की बहुत रोई चिल्लाई लेकिन राजा के सैनिक नहीं माने गाय के चले जाने से बुढिया को बहुत दुख हुआ उस दिन उसमें कुछ नहीं खाया और सूर्य भगवान से गाय को प्रात्ना करने लगी दूसरी ओर राजा गाय को देख कर बहुत खुश हुआ और सैनिकों से बूला इस सोने का गोबर करने वाली गाय को दूशाला की जगे मेरे कक्षमी बाढ़ा जाए सुबह जैसे है राजा उठा सारा महल गोबर और बद्रू से भड़ा देख कर राजा घबरा गया उसने सैनिकों से गंदगी साफ करने को कहा परंतु गोबर साफ ही नहीं हो रहा था जितना साफ करते वे उतना ही फैल जाता यह देखकर राजा क्रोधित हुआ और उसने परोसन को राज महल में बुलवाया और उसे धंडित किया इसके बाद राजा ने तुरंत बुड़िया को महल में बुलवाया और उससे शमा मांगते हुए सम्मान सहित गाय लोटा दी ततपश्चार राजा के महल से सारी गंदगी दूर हो गई तब बुड़िया ने राजा को रविवार के व्रत की और भगवान भासकर गवारा गाय दी जाने की सारे बात बताई राजा ने अपने राज्य में घोशना कराई कि सभी स्त्री पुरुष रविवार का व्रत किया करे